क्लास। आज मैं फिर से एक बार अपनी हिंदी अक्षर लेखन की कक्षा लेकर आई हूँ, जिसमें हम अक्षर छा को किस प्रकार बनाते हैं यह सीखेंगे। पिछली कक्षा में हमने अक्षर चा को बनाना सीखा था। आशा करती हूँ कि आप सभी को ज्ञात हो चुका होगा कि चा किस प्रकार बनाते हैं। आज बच्चों हमारी हिंदी कक्षा की क्लास में अक्षर छा यानी छा से छाता किस प्रकार बनता है ये मैं आपको बताऊंगी। सामने आपको क्या दिख रहा है, कौन सा अक्षर है ये? अक्षर छा। ये क्या है? छा। इसको हम क्या बोलते हैं? छा से छाता। क्या बोलेंगे? छा से छाता। तो आओ बच्चों, ये किस प्रकार बनाया जाता है इसका ज्ञान मैं आपको कराऊं कि ये कैसे बनता है। अपने सफ़ेद ब्लैक बोर्ड पे आप ध्यान से देखें। सबसे पहले हम एक अर्धगोला बनाएंगे। उस अर्धगोले को बनाते वक्त वहाँ से पेंसिल नहीं हटाना है। फिर से पेंसिल को थोड़ा सा पीछे लेते हुए दूसरा अर्धगोला फैलाते हुए बनाएंगे। उसको ऊपर की ओर ले जाएंगे और वहीं से उसकी एक टेल बनाएंगे यानी पूंछ बनाएंगे, उसको नीचे की ओर घुमाते हुए लेकर आएंगे। ठीक है बच्चों, घुमाव में हमें ध्यान रखना है कि हम अच्छे से उसको घुमाएं ताकि गोला बहुत मोटा या फिर बहुत पतला ना बने। इसके ऊपर छत वाली लकीर। ठीक है बच्चों, पुनः अभ्यास करेंगे हम लोग। सबसे पहले एक अर्धगोला, दूसरा अर्धगोला उससे थोड़ा सा बड़ा घुमाते हुए ऊपर की ओर ले जाएंगे। एक घुमाव वहाँ से और देंगे। ये बन गया छा से छाता। इसके ऊपर छत वाली लकीर। पुनः एक बार अभ्यास करेंगे बच्चों। एक अर्धगोला, दूसरा अर्धगोला थोड़ा सा उससे बड़ा ऊपर ले जाएंगे, उसको घुमाते हुए नीचे लेकर आएंगे। ये क्या बना दिया बच्चों हमने? छा से छाता, इसके ऊपर छत वाली लकीर। आपको आभास हुआ कि आप किस प्रकार से इसमें घुमाव देंगे। पहला अर्धगोला आप देख रहे होंगे, पहला अर्धगोला हमने थोड़ा सा छोटा बनाया है, दूसरा अर्धगोला हमने थोड़ा सा बड़ा बनाया है और घुमाते हुए उसको हम ऊपर की जगह पर ले गए हैं। देख रहे हैं, ये पहला अर्धगोला, ये दूसरा अर्धगोला, तीसरे अर्धगोले को घुमाकर ऊपर तक ले गए हैं। उसके बाद घुमाते हुए उसकी जो टेल है, जो पूंछ है, उसको नीचे तक लेकर आए हैं।
ठीक है बच्चों, और ये ऊपर क्या बनी है? छत वाली लकीर। आशा करती हूँ कि आपको ज्ञात हो चुका होगा छा से छाता किस प्रकार बनाते हैं। चाहे तो हम लोग पुनः एक बार और अभ्यास कर लें। एक छोटा अर्धगोला, दूसरा अर्धगोला वहाँ से घुमाते हुए ऊपर की ओर ले जाएंगे और एक पूंछ घुमाते हुए नीचे की ओर लेकर आएंगे। ये क्या है? छा से छाता, इसके ऊपर छत वाली लकीर। ज्ञात हो गया आपको कि हम किस प्रकार से इसका अभ्यास करेंगे। पुनः देखिए, छत वाली लकीर। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि छा से छाता किस प्रकार बनाते हैं। बच्चों, अब आपके गृह कार्य की बारी आ जाती है। गृह कार्य में आप सभी को पहले कार्य की तरह जिस प्रकार से आपने पिछले अक्षरों को लिखा है उसी प्रकार से नए पेज पर हिंदी की कॉपी में छा से छाता पूरे पेज में लिखेंगे। लाइनों का भी समुचित ध्यान रखेंगे। छा से छाता बनाने की का अभ्यास आप पूरे एक पेज पर करेंगे और ये गृह कार्य हमें ज़रूर दिखाएंगे व्हाट्सएप पर। ठीक है बच्चों, फिर से मिलेंगे अपनी अगली कक्षा में। तब तक के लिए बाय बाय।